नमस्कार विद्यार्थिमित्रो निर्मल साइन्स नी यूट्यूब चैनल में आप सवनू स्वागत छे विद्यार्थिमित्रो गया लेक्षर मां आपड़े पार्ट नमबर 5 एम कोमर्स नो परीचाई पाना नमबर 161 मुद्दा नमबर 5.7 एकोमर्स अने एम कोमर्स मां काईदा कियव प्रस्णू त्या थि आपड़े आगण हवे आ लेक्षर मां जोवानू छे तो चालू विद्यार्थिमित्रो अपने त्यां थि आगण जालू करिया मुद्दा नमबर 5.7 एकोमर्स अने एम कोमर्स मां काईदा कियव प्रस्णू E-commerce औने M-commerce मा खणा काईदा किया पड़कार पन रहेला छे कारण के राष्ट्रिय सीमा ने द्यानमा राख्या वगर ते वेश्विक इंटरनेट उपर प्रवरुद बने छे दरेक देशना पोताना काईदा औने नियमों होई छे तेना कारणे वेश्विक इंटरनेट उपर E-commerce, M-commerce ज्यारे प्रसारित थतो होई ज्यारे ए प्रकार नो बिजनेस थतो होई त्यारे राष्ट्रिय सीमा ने द्यानमा राख्या वगर ज आपणे वेपार करता होई छे तेना कारणे दरेक देशना पोताना अलग नियमों काईदा वो होई छे एटले घणी वखत घणा बदा प्रस्न उपस्थित थता होई छे जेमा एकोमर्स ने एमकोमर्स ना काईदा किया पड़कार मा पेलू छे बहुत धिक मिलकत ना अधिकार अने बिजू छे स्वधिकार अने त्रिजू छे गुपत ता एटले किया प्राइवेसी आ त्रण बाबत वेवी छे के जे लोकोंने विचारवा उपर मजभूर करी दे छे आ प्रस्नोंना निराकरण माटे काईदा किया मार्खु जरूरी छे घणा देशोये इलेक्ट्रोनिक कोमर्स माटे तेन ना काईदा किया मार्खानी स्थापना करी छे तेमा भारत सरकारे पन आईटी काईदा हे ठड़ आईटी लोस एकलेके आईटी नूँ पुर्णाम ठासे इनफर्मेशन टेक्नोलोजी लो निस्थापना करी छे बहुधिक संपती मां उस्तको सोफ्ट्वेर, संगीत, वीडियो, कॉपी राइट, ट्रेड मार्ख अने वेब पेज नो समावेश करवा मां आवेश आपद्धा ने बहुधिक संपती केवाए चालो हुए आपने तेने संबंधित केतलाक मुद्दावनी चर्चा करिए तेमा पेलू छे मुद्दा नंबर 5.7.8 स्वाधिकार तो सुचे स्वाधिकार तो के सर्जकना मुर्भूत कारिया पर तेनी अनुमती विना अन्धिया व्यक्ती अधिकार धरावे के पोताना उप्योगमा ले तेनी सामे रक्षण आपता अधिकारने स्वाधिकार तेके कोपीराइट केवाई छे दाखला तरी के पुस्तको, सोफ्ट्वेर, प्रोग्राम अने लखारने स्वाधिकार लागू पाडवामा आवे छे कोई कोपीराइट नो मार्क करेलो होई, एवरीते कोपीराइट नो याखू डिस्क्लेमर लखेलो होई कि जेना अधारे कोई व्यक्ती कदाच एव कोई कारिय करे तो हेने एना उपर केस थही सके मोटा भागना व्यपपेश स्वाधिकार नी सुरक्सार धरावता होई छे व्यपपेश उपर थी विगतोनी नकल करवी ए स्वाधिकार काईदानो भंग थही गणाई अने एना भंग बदल जे भंग करना व्यक्ती छें तेनी उपर काईदेसर कार्यवाही थही शके छें त्यार पच्छी विद्याति मित्रों आवे छें ट्रेड मार्क तो ट्रेड मार्क एन निर्धारित लोगो चिनह, शब्द, निशानी, शब्द शमू क्या पच्छी चित्र होई शकें जेना उप्योग कोई व्यक्तिगत के संस्था द्वारा कोई उत्पादन के सेवा ने मजार ना अद्मिय उत्पादन के सेवा थी अलग पाडवा माटे करवा माँ आवे छें तो ट्रेड मार्क के वाएं पर एक्जाम्पल कोई कंपनी पोतानों दरेक प्रोडक्ट उपर लोगो लगावें तो ते लोगो छे ते ये कंपनी नी ओडखे तलेके ट्रेड मार्क गड़ाएं कोई शब्द, कोई चीन हा, कोई निशानी आ बद्धूज ट्रेड मार्क तरीके ओडखाएं नोर्मली ट्रेड मार्क ने आपड़े आ प्रकारे ओडखता होई ये टी एम, एसेम अने आर नीशानी द्वारा दर्सा वमावे छे आव उपरांत अनिय पन होई शके ट्रेड मार्क आतो खाली उदार अन्पूर्तातमने आई पाश है ये मुद्धा नंबर 5.7.3 डोमेन नामनी तकरार अथवा ये साइबर स्पोर्टिंग पन केवाई तो पहलाना समयवा डोमेन नाम वहलाते पहलाना तोरणे आपवा मावता आता केटलाक लोकोद्वारा उप्योग मा लेवाता न होए तेवा नामनी नोंधनी करावी लेवामा आवती अन्पछी थी आ डोमेन नाम कोई संस्था ने घणी उच्ची किमत लईने वेची देवा मावतू आने साइबर स्पोटिंग केवाई के जे अगाव जे व्यक्ति जे नामनी संस्था कम्पनी काई धरावतो न थी छता पन तेना नामनू डोमेन तमे परचेस करी लियो अने ज्यारे ए व्यक्ति ने ते डोमेन जोतू है कोई पन व्यक्ति ने तो ते डोमेन तेने आपी देवा मावे उची किमते वेचवा मावे बौधिक संपतिनी सुरक्षा मुद्दा नंबर 5.8 तो बौधिक संपतिनी सुरक्षा माटे केटलिक पद्धति ओ जे छे एनी आपड़े चर्चा करवानी छे जेमां पेलू छे 5.8.8 स्टेग्नोग्राफी एक व्यक्तिमा अन्य व्यक्तिने सुरे एक माहितिमा अन्य माहितिने संताडवानी क्रियाने स्टेग्नोग्राफी केवाई छे स्टेग्नोग्राफी नुकारिया कॉम्प्यूटर मा रहेला पन उप्योक मा लेवायेला न होई तेवा चित्र, द्वनी, लखान धरावती फाईलोंने अद्रश्य माहिति साथे बदलवानू ए जेनू काम आ अद्रश्य माहिति साथू लखान होई शके गुप्त लखान के पछी चीत्र पण होई शके स्टेक्नोग्राफी माटे विशिष्ट सोफ्ट्वेर जरूरी छे जे इंटरनेट उपर सी सरण ताथी डाउनलोड करी शकाई छे तेवी फ्रीवेर आवरूती पण उपलब्ध छे के जेने तमारे खरीडवी पड़ती ना थी अन्ने तमे श्टेक्नोग्राफी करी शको छो कोई पण माहिति उपर ठाई शके थी त्यार पच्छी नो मुद्द्दा नंबर 5.8.5 बै चीए दिजीटल ओड़क का डिजीटल ओड़क ची न हसूँ छे तो चे वहतर मार्क ए डिजीटल चित्र था सेवळ tecnología मां उमेर्वा मां आउतो डिजीटल कोड छे एटले डिजीटल ओड़क चीन होके वाई डिजीटल वटर मार्किंग जे फाइलना स्वाधिकार एटले कोपी राइट नी ओड़क आपतो होई नर्मली तमें कोई पेईज एवुजोवो के जिमा कोई संस्था आत्वा कोई कम्पनी नो आच्छो लोगो तमने देखातो होई तो एना वटर मार्क कही रुके वाई तो एजे वटर मार्क छे एए एक डिजीटल ओड़क छे के जे ते कम्पनी नी पोता नी छे वटर मार्क माहितीने संफोण अद्रस्ये 100 रुपे संख्र करवानी सुविदा आपे छे आ अभीगमने डिजीटल ओड़ियो ने विडियो जेवा अन्निय माध्यमा माप्पर क्रियान विद करी शकाई छे जो कोई ए पास्पोर्ट मां चेड़ा करी फोटो बडली ना क्यों होए तो ते जानवा माटे पास्पोर्ट स्केन करी फोटा साथे ना अद्रस्ये नाम नी चकाश्टनी करी शकाई छे अन्ने ए अद्रस्ये नाम ये वोटर मार्क केवाई ये वोटर मार्क तमारा पास्पोर्ट मां जयारे तम्हें पास्पोर्ट बनावा आपे लो होई त्यारे इंदी साथे तमारा फोटो नी साथे अद्रस्ये नाम एटेज थाई गी होई पास्पोर्ट नी अंदर जे काई आईडी होई एना आधारे पास्पोर्ट स्केन थाई अने एस्केन थाई त्यार पछी तमारो जो फोटो चेंज करेलो होई तो तरत्थवर पड़ी जाएक आप आई फोटो नाची फोटा बडलावी नाकपामा आवेलो छे आईया जी आई एमपी जी आई एमपी जेवाब फ प्रेश्यमान वटरमार्क उमेरी शकाए छे त्यार पछी नूँ पेज आपड़े जोईए मुद्दा नंबर 5.9 एकोमर्स औने एमकोमर्स माँ चुकावणी तो विध्यार्थे मित्रों एकोमर्स एमकोमर्स माँ चुकावणी ए सौथी महत्वनू पास्वु छे चुकावणी नी परमपरागत पधतियो मा रोक और चेक क्या पछी क्रेडिट काड वड़े थती चुकावणी नो समावेस थाई छे ग्राहक अने विक्रेत आतले के वहेंचनार व्यक्ति वच्चे थाएला ओनलाइन नाड़ा किया विनी माई दे इलेक्ट्रोनिक चुकावणी केवाई छे आजकाल इलेक्ट्रोनिक चुकावणी माटे ना मुख्य विकल्पो नी चर्चा नीचे करवामा आवी छे जेमानो पेलो छे चुकाउनी माटेना कारड, पेमेंड कार्ड तो चुकाउने माटेना कार्ड माँ क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड अन्ने स्मार्ट कार्ड नो समावेस थाइची સામાન્ય રીતે ગરાહક દવારા ખરિદી માટે ઉપયોકમાં લેવાતાર તમામ પ્રકારના પલાસ્ટિક કાડને પ व्यांपक प्रमार मां स्विकरुड पधती चे Issuing bank द्वारा ग्राखकने क्रेदित काड़ आपवां मां आवे चे खोई पण bank होई ए यह तमने credit काड़ आपए नोर्मली मोटा भागने bank मां credit card होई छे Issuing bank credit card ना व्यवसाइमा स्थापित औने नमांकित नाणकिया संस्था ना क्रेडिट कार्ड पूरापाड जहमके, आयां मास्टर कार्ड अत्वा वीजा कार्ड एक जेनिवन कार्ड तरीके लोक उपियोग मा लेता होई छे क्रेडिट कार्ड बारा ग्राहकने धिराण क्षमता आने आवकना स्तर उपर आदारे धिराण पूरू पारवामा आवे छे क्रेडिट कार्ड बेंक ना खाता साथे सहल लगन होवा थी ग्राहक जहरे तेनो उपियोग ओनलाइन चुकावनी माटे करे छे त्यारे विक्रेता पोताणा मालनी कीमात conceptual बेंक पासेती वसुल करें शे अनन पथी ग्राहके ते ढकम बेंक ने चुक्ष involvesानी होई छे अनन ते चुकवा माटे नोपण अ मुक्षमय वेबसाइट द्वारा क्रेडिट कार्ड थी चुकावणी स्विकारवा माटे व्यापारी एक्वाईरिंग बेंक माँ स्वियावसाईक खातू खोलावे छे कार्ड नी शक्रियता हरीदी माटे अपाता धिराण नी मर्यादा अने बिलिंग नी माहिती जेवी अन्य विगतों नी चकासनी ने ग्राहक नी अधिकरूत्ता केवा माँ आवे छे ते ग्राहके करवानी रे छे अई आपने केटला का क्रेडिट कार्ड आपेला छे जे आएं दर्शावेला छे इंटरनेट उपर करवा मां आवता क्रेडिट कार्ड ना व्यावार मां चार पक्स थमाविश्ट होई छे जेमा प्रथम जे पक्स से इस्यूइंग बेंग, क्रेडिट कार्ड स्विकार्टो व्यक्ती, विक्रेथा, एक्वाईरिंग बेंग, अने क्रेडिट कार्ड धराव तो ग्राहक आव मुख्ये चार भाग छे इस्यूइंग बेंग शू कर्षे, तो के ग्राहक ने क्रेडिट कार्ड आपे छे, विक्रेथा ने चुकावणी नी खात्री आपे छे, ग्राहक पासे थी चुकावणी नी रम रकम प्राप्त करे छे एक्वाईरिंग बेंग सुन करशे, विक्रेता साथे खातू स्थाबित करे छे, क्रेडिट काड नी यथा तता चकासे छे, औने वेचाण ने अधिकरूत करे छे, ओनलाइन चुकाणी माँ अन्या बेपक्स पॉन भाग ले छे जिनमा, एक छे पेमेंट गेटवे, आने विचू छे पेमेंट प्रोसेसर, तो पेमेंट गेटवे सुन करे छे, पेमेंट गेटवे ए पेपल जेवा त्राहित पक्स हो द्वारा पूरी पारवा मावती, सेवा न पेमेंट गेटवे तरीके उडख्मा मावे छे, पेपल एक कम्पनी छे, पेइपल, पेमेंट गेटवे अधिकरुत्ताज थापित करी, चुकाणी माटे ना तमाम पक्सो ना नेटवर्क नू सुरक्सित संकलन करे छे, अने तमे चुकाणी करता, वईतो तमने पन अनियाई थाई, अने विक्रेत आने पन अनियाई न थाई, तेनू ध्यान, आप एपल जेवी त्राहित बोक्स एटलेके थर्ड पार्टी, एनू ध्यान राखे जे, एब्रकारनी सुवी धाएटले पेमेंट गेटवे, त्यार पछी, त्यार पछी नू पेज जोईए, पेमेंट प् ससर एबा डेटा सेंटर छे, जे क्रेडिट कार्ड ना व्यवहारों पूरा करे छे, तथा विक्रेत आने भंडोडनी पत्तावट खरे छे, इंटरनेट उपर क्रेडिट कार्ड द्वारा थती ओनलाइन चुकावनी ब्ये भागमा वेचाहली होई छे, एमा अधिक्रुत्ता आटले के ओथोराइजेसन अन बिजू छे व्यवहार सेटलमेंट, व्यवहार करार, पेलू छे मा अधिक्रुत्ता आटले अधिक्रुत्ता धरम्यान, नीचे मुझबना पगला अनुसर्वामा आवे छे जिमा, चकास्तनी समय ग्राहक ना क्रेडिट कार्ड नी माहीती साथ व्यवहार नी तमाम विगतों दाखला तरिक्या वस्तुनी विगत खरीदीनी तारेक, वगेरे एकोमर्स वेबसाइट ने पूछी वी एकोमर्स वेबसाइट ने पूरी पाड़े छे, जे पेमेंट गेटवे ने मौकली आपवामा आवे छे, पेमेंट गेटवे आ माहीती पेमेंट प्रोसेसर ने मौकले छे, जे माहीती नी चकासली माटे इस्षूइंग बेंक नो संपर्क करेज, इस्षूइंग बेंक चकासली बाद तेनू परिणाम पेमेंट गेटवे ने मौकली आपवे छे, जो विकरेता व्यवहार ने स्विकारे है, तो व्यावार खरार एटले के सेटलमेट बने छे, अने ते समये व्यवहार नी रकम ग्राहक ना खाता माथी विक्रेता ना खाता माँ हक्तान तरीत करवामा आवे छे। बिजो मुद्दो व्यवहार करार, व्यवहार करार के चुकवणी नी प्रक्रिया धरम्यान नीचेना पगला लेवाम मा आवे छे। विक्रेता तमाम विगतो साथे नी व्यवहार नी विननती पेमेंट गेटवे ने मोकले छे। जे त्यार पछी पेमेंट प्रोसेसर ने मोकलवा मा आवे छे हो। पेमेंट प्रोसेसर चुकवणी नी विगतो ग्राहक नी Issuing बेंकने मोकली आपे छे। ते चुकवणी नी विगतो एक्वाईरिंग safety बेंकने पण मोकले छे जा विक्रेता नूं खातू छे। एक्वाईरिंग बेंक विक्रेताना खातामा रकम जमा करे छे, इस्वुइंग बेंक तमाम खर्च साथे नो बिल ग्राहक ने मुखले छे, जे तेने सुचित मरियादा मा चुकवानू रे छे, आउ क्रेडिट काड मा थसे मित्रो, डेबिट काड हसे, तो आतली मोटी प्रोसे ग्राहक ने मोटी रोकर लाइनेर फर्वु पड़तु नथी, अने बेंक ना स्टेटमेंट नी मदद वगर ग्राहक नी खरिदी नी नोंध राक्षी शकाई छे, आथई शके छे, त्यार पची बाद करिये चोथ मुद्दो, ग्राहक ना बेंक ना खातामा रोकर तो पन निष्चित रकम अमुक मरियादा होई रकमनी ते रकम सुधी नों खरिदी, तमें एमनम पन करी सकोचो तमा रखातामा पैसा नथी तो पन, अने अमुक समय मरियादा होई, ते समय मरियादा सुधी मालवनी खरिदी नी सुवेदा तमने मड़े, अने अमुक समय तम ક્રેડિટ કાડની મરેયાદાઓ જોઈએ સુરખ્સાની ડ્રસ્ટીએ ક્રેડિટ કાડની મરેયાદાઓ છે બીજુ બહુ મોટી કે બહુ નાની ચુકાઓની માટે તે અયોગ્ય છે ત્રીજુ ગ્રાહક પોતાની ક્ષમતાથી વધુ ખર્ચ કરવાની માંશેક્તા ધરાવી સકે છે કણી વખત એઉં થાએ ખાતા માં પઈસાને ઓએ કરેડીટ કાડ હોએ એટલે લોખો ડેબીટ કાડનું કારીય કરેડીટ કર્તા અલગ છે તેમાં ગ્રાહકના બેંકના ખાતા માથી સિધા તેથી ગ્રાહક પોતાની મરીયાદા માજ ખરી દી કરી શકે છે આયા આક્રુથી પાત પોયટ 24 માં ડેબીટ ડેબીટ કાડ ડેબીટ કાડ જેવુજ છે જેવુજ દેખાય છે પરંતુ તેની સપાટી ઉપર માઇક્રો ચીપ જડેલી સપાટી ઉપર માઇક્રો ચીપ જડેલી હોઈ છે આ માઇક્રો ચીપમાં ખાતાની માહીતી આરોગ્યે સંબંદીત વ સંગ્રક્ષમતા સામાન્ય કાડ કતતા સો ગણી વધુ વધુ હોઈ છે સમાટ કાડમાં સંગ્રુઈત માહીતી સાંક ખણો ફાઇદાકારક થાય છે ડીજીટલ રોકરણનો સંગ્ર કરવા દરધી નો તબીબી એહવાલ મેળવા જેવા ઘણા બધ કરેડટ કરડની તુલના માં ચારજ કરડ માં ધીરાણ ની કોઈ મર્યાદા નથી વતી ગ્રાહકે કાડ આપનાર સંસ્થાને બીલીં સમઈ ગાડાને અંત્રે પૂરી પૂરી રકમ ચોકવણી કરવાની હોઈ તેટલું જ આ નેટ બેંકીંગ પણ અત્યાદના સમઈ માં પ્રચલીત થયલું છે એટલે કે નેટ બેંકીંગ અથવા ઓંલાઇન બેંકીંગ માં કોઈ પણ પ્રતારના કારડનો સમાવેશ કરવા માઉતો મિત્રો ઇનેટ બેંકીંગ સહિતનું બેંકીંગ ખાતું ધરાવતો ગ્રાહક તેનો ઉપયોક કરી શકે નેટ બેંકીંગ દ્વારા ગ્રાહક ઓનલાઇન ખરીદી તેમજ ચુકવણી કરી શકે છે જેનામાટે બેંક દ્વારા તેને નેટ બેંકીંગ પાસવાડ આપવામાં આવેલો હોઈ છે એ પસવાડ જેને એક બેંક ના ખાતા માંથી અન્ય બેંકના ખાતા માં રકમ સ્થાનાંતરીત કરવાના કાર્યને એલેક્ટ્રોનેક EFT તરીકે વડખવામાં આવે છે દુન્યાની બેંકોના પારસ્પારીક વ્યવહાર એલેક્ટ્રોનીક કાર્ડ ને ઈ વોલેટ કેછે તે ક્રેડીટ કાર્ડ કે ડેબીટ કાર્ડ ની જમચકાર્યા છે ઈ વોલેટ માં ગ્રાહા કે પોતાનું નામ સંદનું ક્રેડીટ કાટની માહીતી વગેરે પક્ત એકજવાર આપવી પડે છે જે વ્યાપારી પોતાના સરવર ઉપર સંગ્ર કરે છે અને ત્યાર પછી તમારે માત્ર ખરીદી કરવા ની રીએ મિત્રો એ વોલેટનું એકુધારણ હોતમને આપું પે ટીએમ વોડાફં પે આબધી એપલીકેશોને એવી છે કે જે આ પ્રકારની સુવિધા ધરાવતી ઓએ એમાં એક્વકે તમે તમારા ડેબીટ કારડ થવા આ બે શબ્દ માથી રૂપે બઈનું છે નેશ્નલ પેમેટ કોપરેશન ઓફ ઇન્ડિયે સરુ કરેલી કાડ દવારા ચુકાઓની ની આ એક નવી રીત છે આકરૂથી 5.25 માં રૂપે કાડનું દ્રશ્ય તમને દર્સાવામ આવેલું છે જેનો ઉપ્યો કરેડીટ કર્ડ કે ડેબીટ કર્ડ ની જેમજ કરી શકાય છે એટલે આ રૂપે કર્ડ છે યતામે ચોઈ શકો દેખાય રુપે ચુકાંની માટે અનીય કર્ડ નો સ્થાનીક વિકલ્પ તમને આપવામાં આવેલો ઓઈ છે રુપે કાડના ઉપ્યોક દવારા થતા તમામ હ્યવહારો ઉપર ભારત માજ પ્રકર્યા કરવામાં આવે છે રુપે માં વ્યવહારની પ્રકર્યા સ્થાનિક સ્તરે થતી હવાથી દરેક વ્યવહારની લેવડ દેવડ અને કરારનો ખર્ચ ઘટાડી શકાઈ છે જ્યારે આમ ઓછુ ખર્ચ હવાથી રુપે કરાહકાને બેંક બંને માટે લાબદાહી બંને છે તો વિધ્યાર્થિમીત્રો આ સાથે આપણો પાથ પાંચ મોં ઈ કોમર્સનો પરી છઈ એમ કોમર્સનો પરી છઈ એ પૂરો થાઈ છે આ સાથે જે આપણો છવમાસીક પરીક્ષા સુધી નો કોર્સ પણ આઈયાં પૂરો થાઈ છે તો આપ સવે ઘરે પાઠ એક્થી પાંચના વિકલ્પો પાકા કરી લેવાના છે આપણેની ટેસ્ટ પણ ભારત માતા કીજે